नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सोनाली जोशी। यूपी चुनाव से पहले हर पार्टी अपनी रणनीति बनाकर कहीं गठबंधन का ऐलान कर रही है तो इस बार कहीं मैदान में अकेले लड़ने का ऐलान कर रही है। इसी बीच AIMIM प्रमुख ओवैसी ने चुनाव से जुड़ा एक बड़ा ऐलान कर दिया है। जी हां, ओवैसी को किसका साथ इस सियासी जंग में मिला है, देखिए इस रिपोर्ट में।
AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने Uttar Pradesh में Babu Singh Kushwaha और भारत मुक्ति मोर्चा के साथ गठबंधन की घोषणा की है। ओवैसी ने कहा कि अगर हमारा गठबंधन सत्ता में आता है तो दो मुख्यमंत्री होंगे, एक ओबीसी समुदाय से और दूसरा दलित समुदाय से होगा। इसी के साथ तीन उप मुख्यमंत्री होंगे। इससे पहले ओवैसी की पार्टी AIMIM ने यूपी vidhansabha chunav के लिए पहली लिस्ट जारी कर चुकी है। इसी लिस्ट में नौ उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की गई। पार्टी की पहली लिस्ट में गाजियाबाद, हापुड़, मेरठ, सहारनपुर और बरेली के उम्मीदवारों की घोषणा की गई थी। आपको बता दें इस लिस्ट में किन के नाम है। ओवैसी की पार्टी ने डॉक्टर महताब को लोनी, गाजियाबाद, फुरकान चौधरी को गढ़ मुक्तेश्वर, हाजी अरिफ को धौलाना, रफत खान को सिवाल खास, जिशान आलम को सरधाना, तस्लीम अहमद को किठोर, अमजद अली को बेहट, शाहीन रजा खान को बरेली, मरगूब हसन को सहारनपुर विधानसभा क्षेत्र से उम्मीदवार घोषित किया है। ओवैसी ने Akhilesh Yadav के साथ गठबंधन को लेकर कहा कि Akhilesh Yadav को हमारी जरूरत नहीं है, वो हवा में उड़ रहे हैं, उनके सपनों में कृष्ण भगवान आए थे, वो खुद ही 400 सीट जीत रहे हैं। मैं हकीकत पर यकीन करता हूं, अखिलेश के सपने उन्हें मुबारक। मैंने पहले ही कह दिया था कि बीजेपी और Congress के अलावा बाकी लोगों से गठबंधन करने में मुझे दिक्कत नहीं है, बाकी 10 मार्च को नतीजों के बाद तय करेंगे। ओवैसी ने आगे कहा कि मैं सत्ता हासिल करने के लिए नहीं आया हूं, तेलंगाना में हमारे विधायक हैं, वहां हमने मुसलमानों को हक दिलाया है। रही बात Akhilesh Yadav के समर्थन की, तो हम भी बीजेपी को हराना चाहते हैं, लेकिन मुसलमानों का हक मारकर नहीं।
Uttar Pradesh vidhansabha chunav के लिए हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM के आखिरकार कुछ साथी मिल ही गए। AIMIM ने आज Uttar Pradesh में Babu Singh Kushwaha और भारत मुक्ति मोर्चा के साथ गठबंधन की घोषणा की है। इस गठबंधन को भागीदारी परिवर्तन मोर्चा का नाम दिया गया है। इसमें ओवैसी और कुशवाहा के अलावा भारत मुक्ति मोर्चा के वामन मेश्राम शामिल है। इस रिपोर्ट में मेरे साथ इतना ही। बने रहिए capital TV Uttar Pradesh के साथ। नमस्कार।